आज आपके सामने स्री राम आरिजी की सबसे महत्वपुर्ण पुस्तक सिव लिंग पूजा क्यों इसका आज हमारा पहला बाग होगा वीडियो का आपके सामने प्रस्तुत करते हैं और स्री राम आरिजी की सबसे बड़ी उपलप्ती यह है कि वो जूबी लिखते हैं प्रमान सहीत लिखते हैं और पुराणों में ढूंडने पर वो सारे प्रमान मिल जाते हैं अगर आप इन प्रमानों को जानना चाहते हैं तो आप स्वेम महापुराणों को ढूंडिए क्योंकि उन महा पुराणों में मिलेंगे सक्षिप्त पुराण में मिलना बहुत मुस्किल है क्योंकि इन्होंने स्लोक कार्ड दी है जिस कारण से बहुत सारी समश्याएं पैदा हो गई है आपके सामने सिविलिंग पूजा क्यों इश्वर एक है परंतु उसके नाम अनेक है पुराणिक दर्म में ब्रह्मा विश्णुवा महादेव तीन प्रमुको पाशिदेव माने जाते हैं कुछ पुराणों में किनी किनी तीनों को एक ही मानना गया है अर्थात ब्रह्मा विश्णु वैसिव तीनो नाम एक ही इश्वर के हैं पागवत सकंद नमबर आठ अध्याई नमबर साथ में लिखा है प्रभो अपनी गुणमई शक्ति से इस जगत की स्रिष्टी इस्तिती और पढले करने के लिए आप एक रस अनंद होने पर भी ब्रह्मा विश्णु शिव आधी नाम धारण कर लेते हैं वह एक ही भगवान जनार्दन जगत की स्रिष्टी इस्तिती और पढले करने के लिए ब्रह्मा विश्णु शिव इन शिव इन तीनो नामों को धारण कर लेते हैं ये विश्णु पुरान पर्थम अंस अध्याई नंबर दो का प्रमान है इससे प्रकट होता है कि ये तीनों नाम सर्वियापक परमात्मा के हैं और पुराने की जगत में कहीं लोग प्रतक प्रतक यानि अलग-अलग मानते हैं प्रमा अलग, विश्णु अलग, शिव अलग और कहीं पर विरुदा बास बढ़ा है कि इश्वर तो एक है वो सबका है वेदों में प्रमात्मा को सर्वियापक निराकार चेतन बताया है वो कोई सरीर वाला नहीं है वूसी प्रमात्मा के अनेक नाम है जैसे कि यजुरवेद, सामवेद और केवल्य पर निश्द का थोड़ा प्रमान देखे आपको बताते हैं आदित्य, वायू, चंद्रमा, सुक्र, ब्रम, आप, प्रजापती, सोम, राजा, वरुन, इंद्र, कालागनी, रूद्र, सीव, ओम, स्वराड, विश्णू, सुर्यादी नाम इश्वर के हैं जगत का उत्वन करता होने से ब्रह्मा, पालन करने से विश्णू, और कल्याण करने से सीव, प्रमात्मा का नाम है मरसी दयानन जी माराज ने सत्यार्ट प्रकास के परतम संभुलास में इश्वर के सो नाम दिखाए हैं पुरानिक साहित्य में भागवत्व, विश्णू, पुरान की एवं वेदों वे उपनिशुदों की उप्रोक्त मन्याइत्ता के वीपरित वर्नन मिलता है चिन में से इन सबी पुरानों का प्रतक प्रतक अस्तित्व माना है और एक दूसरे की निंदा भी की है महादेव जी ब्रह्मा के बेटे थे, ये लिंग पुरान का प्रमान है, पुर्वाद अध्याय आपकी 96 चिन्वे मेरी नाबी से कमल पेदा हुआ, उस कमल में से ब्रह्मा पेदा हुए, उन ब्रह्मा के माते से संकर जी का जन्म हुआ इसके वीपरित अन्यस्तानों पर इसी पुरान में लिखा है कि लिंग पुरान का प्रमान ओर देखिए, महादेव जी कहते हैं, मेरे दाहीने पसली से, पास्व यानी पसली से, लोक पिता मह, ब्रह्मा जी और बाहें पसली से, विश्व के आत्म सुरूब, हर्दयोद बव विश्व की पेदा हुए, इसके लिए एक प्रमान ओर आगे देखिए, बहुत महतुपुर्ण है, गरुड पुरान ब्रह्मा कांड अध्याई नंबर चार आप स्वयम देखिए, ब्रह्मा विश्व के महादेव को जो भी एक मानते हैं, वो सारे नरग में जाएंगे, जो लोग ब्रह्मा विश्व के महादेव को एक मानते हैं, वे मरकर गोर नरग में जाते हैं, उनका पुनट जनम भी नहीं होता, गरुड पुरान के इस लोग को पटकर वे लोग अपनी आखे खोल ले, जो तीनों देवताओं को कुछ पुरानों के आदार पर एक ही बता दिया करते हैं, यदि गरुड पुरान की यह बात सच है, तो भागवत्वे विश्णु पुरान के बनाने वाले तो गोर नरग मिला होगा, क्योंकि उन्होंने तिनों देवताओं को एक ही लिख दिया, इन कुछ उद्धरणों को देने का हमारा तत्वरी यह है, कि वेदिक साहित ने इन तिनों देवताओं का अस्तित्व प्रतक प्रतक ही माना है, हमें इनसे कोई सोरोकार नहीं है, कि इन तिनों में से कौन किसका बाप और कौन किसका बेटा है, यह देगना तो हमारे पुराने के बंदुओं की अपने गर की बात है, इसलिक में हमने ब्रह्मा विश्ण के संबंद में भी विचाल नहीं करना है हम आज अपने पाठकों के संबंद में वास्तविक स्थिती से जानकारी कराना चाथे हैं हमारे देश की धर्म परायान हिंदु जनता करोणों की संक्या में सीव के वर्णन भरे पड़े हैं का जाता है कि सिव जी सपेरों के समान गले म साप को पहने रहते हैं समुंदर मंतन के बाद वे जहर को पी गए और उसके वे उनके गले में रखा हैं इससे वे नीलकंड कर लाए उन्होंने सत्ती से विवा किया उसके मरने पर वे अपनी लास को कंदे पर डाल कर सोक में दीवाने हुए सर्वत्र भटकते फिरे पर वे बाद उन्होंने हिमालाई राज की पुत्री पारवती से विवा किया कामदेव को बस्म कर दिया सिव जी के मस्तक से गंगाची निकलती हैं दोजका चंदर्मा सिव जी के सिर पर निवास करता हैं इत्यादी एनेक प्रकार की गाथाएं उनके बारे में प्रसित हैं कारणामों से प्रभावित होकर सिव के बक्त उनकी पूजा करते हैं शोर पुराण में शोर पुराण में तो सिव जी के बारे में लिखा है शोर पुराण अध्याई नमबर 40 जो मनुष्य सिव जी के समान विश्नु को देखता है वैं सिव जी के समान ब्रह्मा आदी देवतों को बताता है वह पापी है उसे देखकर कपड़ों से इतस्नान करना चाहिए विश्णु जी विश्णु सिवजी का दास है यह सुरूती समर्ती पुराणों का सिद्धान्त यानि कि सिवजी सबसे बड़े है इंद्राती सब भी देवता सिवजी के नोकर है यानि कि सिवजी मालिक सेट है वो बागि सब नोकर चाकर है जो मनुष्य विश्णु ब्रह्मा आदी को सिवजी के समान कहता है यानि कि सिवजी से कोई भी अगर बड़ा बताएगा तो सारे 60,000 साल तक मरे के टटी के यहनु की पाखाने की कीड़े बनेंगे जिनको नहीं बनना होतों मत कहिए हम तो मानते भी नहीं इन पूराणों को क्योंकि भरपूर का पूर है 60,000 का कीड़ा बनना है तो आप सीव जी को छोटा बता दीजे कि कृष्णी जी बड़े हैं विश्णू जी बड़े हैं बाकी सब चोटे हैं बिल्कुल नहीं करना आपको केड़ा नहीं बनना होता अगर आप इनसे मुक्ति चाहते हो तो सत्यारत प्रकास पड़ी है था कि आपको उद्धार हो जाएगा सीव जी की स्रिष्टता प्रकट करने वैं अन्य सभी देवताओं की तुच्चता दिखाने के लिए कितने प्रबल सब्दों का प्रियोग किया गया यह पाठग उपर के प्रमान में देखे तिनों देवताओं को एक ही बताने वाले हमारे पोरानिक भै अब कभी आगी महान पोरानिक देवता की एसी प्रसंसा देखकर प्रतेक समझदार व्यक्ति के अरदाई में यह प्रश्न उटना सभबावी कहें कि जब पोरानिक सास्तों में सीव जी की पूजा का विदान किया गया तो अन्य देवताओं की समान उनके सीरे धड़वे पेरों की पूजा सारा सीव पासक सनातनी सनातनी तो कहने मातन बागी पोरानिक कहें तो अच्छा रहे सनातन तो सदा से चला आ रहा है संसार उसकी उपासना में तलीन जबकि मुत्रेंद्री किसी की भी पूज नहीं है संसार में कोई सरापत की बात नहीं है वास्त्विक बात तो यह है कि पंतों का प्रदुर बाव हुआ एक इश्वर के स्थान पर बहु देवतावाद की मन्यतावा उनकी उपासना का प्रचार हुआ स्वार्तवास ब्रह्मन वर्ग ने ए सिक्षित जनता को धर्म के नाम पर नाना प्रकार के ढोंग रच कर लूटना खाना प्रारंब किया तो देश में दुराचारी लोगों दोरा सिसनों पासगेनी मुत्रिंद्री की उपासना करने वाले वाममारी के संपर्दाई का प्रचा कताये गड़ी और तत्सम्मंदी लिंग सीवाधी पुराणों की रचना कर डाली संस्कृत भासा का उस समय देश में पंडित वर्ग में प्रचारता अत सास्तुनों के नाम पर छंदोबद पुराणा दी ग्रंतों को बनाने में कठीनाई नहीं हुई वेश्णूओं ने विश्णू की प्रसंसा में पुराण बनाई तो सेवोने-शीव की प्रसंसा में अपनी मान्यता के आदार पर सहीत देयार कर दिया अंद विश्वासी देश की जनता ने उनका अंदनुकरौन प्रारंफ कर दिया और यह अंद परंपरा अब तक देश में बहु देवतावाद की पूजा की रूप में चली आ रही हैं, कोई भी आख खोल कर यह नहीं देखना चाहता कि सिविलिंग का पूजना धर्म है या पाप उस पर जल चड़ाना उचित है या अनुचित, जहां देखो सिविलिंग पूजने के बड़े-बड़े मंदिर और अं संपुन रहस्य बताना है, हमारा उद्धी से किसी की दिल को दुखाना नहीं है, वरन अपने वेदिक धर्मी जनता से मुत्रिंदिर की पूजा के इस गंदे आडंबर को तता प्रिष्टाचार से दूर करना और धर्म परायन अपनी हिंदू जनता को यह तत्य बताना है कि इश्वेर के स्थान पर हम हमारे स्वारती अंद्विश्वासी धर्माचारियों ने क्यों नारी के गुपतांग साहित सीव लिंग की पूजा जारी करवाई, पौरानिक साहिती के स्वाध्याई से हम इस परिणाम पर पहुंचे हैं कि भारत के दक्षिन परदेश में सर्व परतम वाममार्ग का उदैवा मद्य मांस मेथुन उनके संपरदाई के मूल आदार हैं उन्होंने अपने देवता सिव की उपस्तेंद्रिय की पूजा का अपने व्याबिचार प्रदान धर्म का प्रचार का साधन बनाया आज यही तक आपका अपना यूट्यूब चैनल है धन्यवाजी और स्री राम अरी जी ने जितने भी प्रमान बताएं आप मेरी बात का विश्वास मत कीजिए आप उन्हों पुरानों को डूंडिए आप उन्हों पुरानों को खरी दिए और आप उन्हों में से प्रमान ड जाएंगे क्योंकि मसाला तो उड़ा दिया पूपोनी बोसारा आपका अपना यूट्यूब चैनल दन्यूब